Hello dear students, welcome to the English classes of Sajid sir. Students, आज की क्लास में अपन एक Letter सीखने वाले हैं और ये Letter क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाला है। ख़ास तौर से ये वीडियो जो बनी है वो ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट्स के लिए बनी है, क्योंकि आज जो स्टूडेंट्स अपन Letter सीखने वाले हैं ये ट्वेल्थ क्लास की पाठ्य पुस्तक में दिया हुआ Letter है। और मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि बोर्ड परीक्षा में राइटिंग चैप्टर से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आते हैं वो ज़्यादातर पाठ्य पुस्तक में दिया हुआ राइटिंग चैप्टर से ही पूछा जाता है। हालांकि स्टूडेंट्स अपन Letter राइटिंग पहले कर चुके हैं, बहुत सारे Letter अपन सीख चुके हैं किस तरह से Letter लिखा जाता है। अगर आपने उन सभी Letters को अभी तक वॉच नहीं किया, अपनी कॉपी के अंदर नोट नहीं किया, तो उन सभी Letters के लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, वहाँ से आप उन Letter को एक एक करके वॉच कर लेना और अपनी कॉपी के अंदर नोट कर लेना। अगर वो काम आपने पूरा कर लिया है तो इस Letter को आप अच्छी तरह से यानी कि समझना, अपनी कॉपी के अंदर नोट करना और अच्छे से लर्न करना, क्योंकि ये Letter भी आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा यानी कि वैल्यूएबल रहने वाला है। तो ये Letter स्टूडेंट्स अपन स्टार्ट करें उससे पहले मैं आपको बता दूं ये जो Letter है वो किस विषय पे है। तो स्टूडेंट्स जैसे कि आप कोई भी क्लास, जैसे टेंथ क्लास या ट्वेल्थ क्लास, आप किसी भी बोर्ड से यानी कि पास की है और जैसे ही आप मार्कशीट देखते हो तो उसमें आप क्या पाते हो कि आपकी जो मार्कशीट के अंदर जो Date Of Birth है वो यानी कि गलत छप गई है, या आपके नाम की जो स्पेलिंग है वो गलत छप गई है, तो आप उसको किस तरह से करेक्शन करवाओगे, वो Letter आज अपन लिखना सीख रहे हैं। सीधा सा यही है कि आप किसी भी बोर्ड से यानी कि एग्ज़ाम है वो पास किया है और आपने जैसे ही अपनी मार्कशीट देखी तो उसमें क्या पाया कि आपकी जो Date Of Birth है वो यानी कि गलत छप चुकी है, जो आपकी ओरिजिनल Date Of Birth है उससे यानी मेल नहीं खा रही है, या आपका जो नाम की स्पेलिंग है वो यानी कि गलत छप चुका है। तो आप उसको किस तरह से यानी कि सुधरवाओगे, किस तरह से करेक्शन करवाओगे, वो Letter आज अपन सीखने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स देखिए, यानी Letter शुरुआत करते हैं अपन। पहले क्वेश्चन लिख लीजिए आप अच्छे से, यानी कि कॉपी के अंदर नोट कर लेना सभी स्टूडेंट्स, खास तौर से ट्वेल्थ के लिए है। तो देखिए क्वेश्चन अपना है, imagine you are Mahesh Kumar की कल्पना कीजिए कि आप कौन हो, महेश कुमार हो, और लिविंग एट गांधीनगर झुंझुनू, और आप कहाँ रह रहे हो, गांधीनगर झुंझुनू में रह रहे हो। तो ये तो यानी कि आपका एड्रेस रहा। अब आपको करना क्या है, राइट Letter, एक पत्र लिखना है to the secretary of RBSE Rajasthan board of secondary education Ajmer के सेक्रेटरी को Letter लिखना है फॉर मेकिंग करेक्शन, किसके लिए कि आपको करेक्शन करवाना है, सुधार करवाना है in your date of birth in your marksheet, कि आपकी मार्कशीट में आपकी जो Date Of Birth है उसमें आपको क्या करवाना है, करेक्शन करवाना है। तो स्टूडेंट्स इस तरह से आप क्या करोगे, ये क्वेश्चन यानी कि पहले आप लिख लेना और उसके बाद आप क्या करना, स्टार्ट करोगे, अपना जो Letter है वो शुरू करोगे। जैसे कि स्टूडेंट्स अपन पहले बता पढ़ चुके हैं, Letter का फॉर्मेट जान चुके हैं कि कोई भी Letter लिखते हो तो सबसे पहले आप क्या लिखोगे, जो Letter लिख रहा है उसका एड्रेस आएगा, यानी Letter लिखने वाले का। तो Letter कौन लिख रहा है, आप महेश कुमार हो और आपका एड्रेस क्या है, गांधीनगर झुंझुनू। तो आपने अपना एड्रेस लिख दिया एच सिक्सटी टू गांधीनगर झुंझुनू। ये लिखने के बाद स्टूडेंट्स आप क्या करोगे, राइटिंग डेट, जिस तारीख को आप Letter लिख रहे हो वह तारीख लिख दोगे। जैसे एक जनवरी 2021 को Letter लिखा जा रहा है तो सबसे पहले आपने क्या लिखा है, यानी senders address H sixty two Gandhinagar Jhunjhunu, और उसके बाद आपने क्या लिखा, राइटिंग डेट, जिस तारीख को आप Letter लिख रहे हो। अब एक लाइन छोड़िए और रिसीवर्स एड्रेस लिख दीजिए। रिसीवर्स कौन है, आपको किसको लिखना है, देखिए आपको राइट Letter, एक Letter लिखना है to the secretary of RBSE. तो आप किसको लिखोगे, द सेक्रेटरी, यहाँ पे RBSE या बीएसईआर लिख देना स्टूडेंट्स, यहाँ गलती से बीएसईआर लिखा गया, लेकिन ज़्यादा अच्छा रहेगा कि यहाँ RBSE आप लिखे, जो क्वेश्चन में दिया है उस अकॉर्डिंग लिख दीजिए। तो पहले थोड़ा ध्यान नहीं किया टाइप करते टाइम। तो देखिए रिसीवर्स एड्रेस क्या हो जाएगा, द सेक्रेटरी RBSE अजमेर। ठीक है स्टूडेंट्स, अब क्या करोगे आप सब्जेक्ट लिखोगे। सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट है फॉर मेकिंग करेक्शन इन, यानी कि Date Of Birth, या आप इस तरह से लिख सकते हो for correction in the date of birth. ठीक है स्टूडेंट्स, तो आपको इतना समझ आ गया होगा। सबसे पहले आप यानी क्या लिखिए, Letter लिखने वाले का एड्रेस लिखिए, आप एड्रेस लिख दोगे, उसके बाद में राइटिंग डेट लिखिए, उसके बाद लाइन छोड़ करके प्राप्तकर्ता का एड्रेस, रिसीवर्स कौन है यहाँ पे, the secretary of BSER या RBSE अजमेर। उसके बाद सब्जेक्ट लिखिए। सब्जेक्ट क्या लिखोगे, for correction in the date of birth, कि आपको अपने Date Of Birth में क्या करवाना है, करेक्शन करवाना है। अब आप एक लाइन छोड़ दीजिए और डियर सर लगा दीजिए। डियर सर लगा करके आप किस तरह से लिखोगे, देखिए विद ड्यू रिस्पेक्ट, यानी कि सह सम्मान के साथ, I beg to say that, मैं निवेदन करना चाहता हूँ कि the date of birth has been printed wrong, यानी जो Date Of Birth है वो क्या हो चुकी है, यानी कि रॉन्ग प्रिंटेड हो चुकी है इन माई मार्कशीट, यानी कि मेरे marksheet of the tenth class, यानी क्लास टेंथ की। तो आप क्या लिखोगे, शुरुआत कर दीजिए स्टूडेंट्स, विद ड्यू रिस्पेक्ट, सह सम्मान के साथ, I beg to say that, मैं कहना चाहता हूँ, निवेदन करना चाहता हूँ कि द Date Of Birth, यानी जो जन्म दिनांक है वो हैज़ बीन प्रिंटेड रॉन्ग, वो रॉन्ग प्रिंट हो चुकी है in my marksheet of class tenth, मेरे टेंथ क्लास की मार्कशीट में। अब आप क्या बताइए, my date of birth is, मेरी जो Date Of Birth है वो कितनी है वो आप लिख दीजिए। My date of birth is ग्यारह जनवरी नाइनटीन नाइन्टी वन, कि मेरी जो ओरिजिनल जो Date Of Birth है वो क्या है, ग्यारह जनवरी नाइनटीन नाइन्टी वन है।
बट बाई मिस्टेक, लेकिन ये बाई मिस्टेक गलती से, इट हैज़ बीन प्रिंटेड, ये प्रिंट हो चुकी है कितना, यानी एक जनवरी 1991, यानी एक जनवरी 1991 प्रिंट हो चुकी है। कि मेरी जो ओरिजिनल Date Of Birth है वो है 11 जनवरी 1991, लेकिन बाई मिस्टेक ये 1 जनवरी 11 की जगह 1 लिखा गया है मेरे मार्कशीट में। So my birth certificate and secondary marksheet, इसलिए मेरा जो बर्थ सर्टिफिकेट है, मेरा जो जन्म प्रमाण पत्र है और जो सेकेंडरी मार्कशीट है, जो 10वीं की मार्कशीट है, वो आर शोइंग डिफरेंट डेट्स, ये अलग अलग डेट दिखा रही है, दोनों में अलग अलग डेट है। This may create trouble for me, यानी कि इन फ्यूचर, यानी कि ये जो है ये मेरे लिए क्या कर सकती है फ्यूचर के अंदर, यानी कि ट्रबल क्रिएट कर सकती है, यानी परेशानी ला सकती है, क्योंकि मेरी जो मार्कशीट है उसमें अलग डेट है, मेरा जो Date Of Birth है उसमें अलग डेट है। तो आप इसको क्या कर दीजिए, यानी कि करेक्ट कर दीजिए। अब आप क्या कीजिए, लाइन छोड़िए और क्या लिखोगे, देयरफॉर इस कारण आई रिक्वेस्ट यू टू, मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, मेक करेक्शन, करेक्शन यानी कि कीजिए in my secondary marksheet, यानी कि जो मेरी सेकेंडरी की मार्कशीट है उसमें सुधार लाइए, एज अर्ली एज पॉसिबल, उतना जल्दी जितना संभव हो सके। तो स्टूडेंट इस तरह से आप लिख दोगे और आप क्या लिखोगे, I am enclosing, मैं एनक्लोज कर रहा हूँ, मैं संलग्न कर रहा हूँ, नेसेसरी डॉक्यूमेंट्स, आवश्यक documents here with this application या लेटर, इस लेटर या एप्लीकेशन के साथ मैं क्या कर रहा हूँ, जो जो आवश्यक यानी डॉक्यूमेंट्स है वो डॉक्यूमेंट्स भी मैं संलग्न कर रहा हूँ। अब देखिए स्टूडेंट्स, आप मार्कशीट यानी कि मार्कशीट के अंदर Date Of Birth चेंज करवा रहे हो तो आपको क्या करना होगा, आपको यानी कि जो ओरिजिनल जो Date Of Birth सर्टिफिकेट है उसकी फ़ोटोकॉपी एक आपको यानी कि देनी होगी, आपको प्रूफ देना होगा कि मेरी ओरिजिनल ये है। और साथ ही आपको क्या करना होगा, आपकी जो मार्कशीट है जिसमें गलत प्रिंट हो गया है वो मार्कशीट भी आपको देनी होगी। तो क्या-क्या देना होगा वो अपन यहाँ पर भी आप लिख सकते हो, यहाँ नहीं लिखना चाहो तो लास्ट में भी लिख सकते हो, लेकिन अपन लास्ट में लिख देते हैं। अब थैंक यू लिखोगे, योर्स फेथफुली, आपको नो महेश कुमार। अब देखिए स्टूडेंट्स, एनक्लोजर यानी क्या-क्या एनक्लोज कर रहा हूँ। यहाँ पे आपने लिखा है कि मैं क्या कर रहा हूँ, जो भी आवश्यक डॉक्यूमेंट्स है वो एनक्लोज कर रहा हूँ। अब देखिए आप इस तरह की यानी एप्लीकेशन लिखोगे, आप यानी Date Of Birth यानी करेक्स-, करेक्शन करवाओगे तो आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स देने पड़ेंगे, तो वो देखिए आपको क्या-क्या देना पड़ेगा। एक कॉपी ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट, एक तो आपको अपना जो बर्थ सर्टिफिकेट है जिसमें यानी कि सही Date Of Birth लिखी हो वो देनी होगी, और दूसरा आपको क्या देना होगा, वह मार्कशीट जिसके अंदर आपके यानी कि Date Of Birth है वो गलत छप चुकी है, तो my original marksheet of 10th class. और एक देखिए स्टूडेंट, आप इस तरह से यानी कि जो करेक्शन करवाते हो तो आपको कुछ फीस देनी पड़ती है, तो वो भी आप लिख दीजिए demand draft of hundred rupees. ये डिमांड ड्राफ्ट है हंड्रेड रुपीज़ का, ये भी मैं क्या कर रहा हूँ, संलग्न कर रहा हूँ। तो आप इस तरह से ये दोगे तो निश्चित रूप से आपके नाम में कोई दिक्कत है या आपके यानी कि Date Of Birth में यानी कि कोई मिस्टेक हो चुकी है, वो क्या कर कर दी जाएगी, यानी कि उसमें यानी कि सुधार कर दिया जाएगा। तो स्टूडेंट्स उम्मीद करता हूँ समझ आ गया होगा। एक बार दोबारा देख लेते हैं इसका, थोड़ा सा आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप शुरुआत कर दीजिए। With due respect I beg to say that, respect के साथ, बड़े सम्मान के साथ मैं निवेदन करना चाहूँगा कि date of birth has been printed wrong, कि जो Date Of Birth है वो रॉन्ग प्रिंट हो चुकी है, यानी कि मेरी मार्कशीट में ऑफ टेंथ क्लास की, और मेरी जो Date Of Birth है वो क्या है, ग्यारह जनवरी नाइनटीन नाइन्टी वन है, लेकिन बाई मिस्टेक ये क्या हो चुकी है, इट हैज़ बीन प्रिंटेड, ये प्रिंट हो चुकी है एक जनवरी नाइनटीन नाइन्टी वन। इसलिए मेरा जो बर्थ सर्टिफिकेट है, सेकेंडरी मार्कशीट है, वो अलग अलग डेट दिखा रहे हैं और ये मेरे लिए ट्रबल ला सकती है फ्यूचर में अगर ऐसा ही रहा। इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप क्या कीजिए, मेरी सेकेंडरी मार्कशीट को जल्द से जल्द यानी कि करेक्शन कीजिए। इसके लिए जो भी यानी आवश्यक डॉक्यूमेंट्स है वो भी मैं संलग्न कर रहा हूँ। तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट आपको समझ आ गया होगा। आप लाइक ज़रूर कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को भी आप सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you very much.